हाई अब्रिवन कैसे हो आप सभी लोग आई होब आप लोग अच्छे होंगे मैं हुराहुल जे स्वाल और स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बर फिर हमारे यूटूब चैनल जे और टुट्योरियल्स में फ्रेंड्स आज सामदें इंग्लिष ग्रामर का लेक्षे विडियो लेकर आगे हुँ दोस्तों जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे इंग्लिष ग्रामर का लेक्ट्चर नॉम्बर 14 दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हम हर संडे आपके लिए लेकर आ जाते हैं और हर एक तो छोटे स्टांडर के हो बड़े स्टांडर के हो हर एक स्टांडर के स्टुडेंट को यहां पर common grammar में पढ़ाता हूँ जब इसको आप समझ लोगे जब भी आपके exams में इसके base के ओपर question आएंगे दोस्तों तो जरूर से आप लोग इसको solve कर पाओगे तो उमीद करता हूँ दोस्तों हमारा यह जो effort से आपके लिए हम डालते हैं जो हर संडे को भी मैं आराम नहीं करता हूँ संडे को भी आपके लिए मैं एक English grammar का लेक्शे वीडियो लेकर आता हूँ हैं सो रहे हैं कहीं न कहीं इस चीज में क्या है action हो रहा है तो जहां पर action आ रहा है वह चीज को हम लोग वर्ब बोलेंगे और वर्ब यहां पर क्या है दो टाइप के पढ़ने है एक होता है finite दुस्तरा होता है non finite verbs तो finite verbs की बात करें finite verbs change the form when there is a change in the number of person of the subject यानि कि जो finite verbs ऐसे verbs होते हैं कि वो अपना जो form होता है वो change कर लेते हैं कि अगर सामने कितना number of person या फिर कितना number of subject खड़ा है तो जैसे कि अगर singular है तो यहां पर verbs कुछ और रहेंगे यहां फिर number of multiple person आगे multiple objects आजाएंगे तो वहां पर change हो जाएंगे हम example study करेंगे तो आपको ज्यादा better way में समझेगा अभी तुम्हें आपको बस definition बता रहो आगे examples भी है तो आप बने रही है बस आपको हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगा और दूसरा है non finite verbs नाइप से पता चलतेगा that do not change their form यानि कि वह अपना फॉर्म चेंज नहीं करते हैं चाहे सामने कितने भी number of person होने दो उससे फरक नहीं पड़ता वह अपना फॉर्म को चेंज नहीं करेंगे और basically बात करें तो there are mainly three types of non finite verbs जो होते हैं वह तीन टाइप क्यों होते हैं इसके अलबाभी definition है यहां पर जैसे कि अकर बात करें there are mainly two types of verb in English जैसे हमने बात किया कि वर्ब्स जो होते हैं वह दो प्रकार की हो सकते हैं पूरे English के अंदर एक होता है finite verb दूसरा होता है finite verbs जो होंगे वह अपना form को change कर देंगे इन साथी में अपने tenses को भी change कर सकते हैं और वही non finite verbs क्या था कि वह अपना form कभी भी change नहीं करेगा चाहे number of person बदले या फिर नहीं बदले और mainly यहां पर तीन टाइप है यह wants का मतलब हो जाएगा finite यहां पर क्या हो रहा है कि finite में हम लोग जो है और वो क्या हो रहा है हमारा एक तरीके से हमारा change हो रहा है ठीक है दो ओने एंपर when ने दिखा यहां पर 2 भी दिखा है तो 2 भी मेरा क्या है non finite मतलब कि कहीं पर भी यहां पर जो 2B word है यह चेंज नहीं होने वाला जैसे कि अगर मैं बात करूं यहां पर यहीं example को continuous करते हैं क्या यहां क्या पढ़ा कि जो हमारा finite था finite verbs क्या और चेंज हो रहा था जब भी number of person change हो रहेंगे तो यहाँ पर वो ही चीज यहाँ पर apply अगर करते हैं तो my little brother wants to be a doctor my little brother wants to be a doctor तो wants क्या है मेरा finite है क्यों finite है क्योंकि जब number of person को मैं change करूँगा तो यह change हो जाएगा या फिर tense change करूँगा तो tense के इसाब से change हो जाएगा यानि कि अगर मुझे past tense में बोलना रहेगा तो मैं wanted बोलूँगा तो यानि कि वो change हो रहा है तो यह क्या रहेगा finite रहेगा लेकिन to be यह जो रहेगा मतला मुझे बनना है to be यह तो आपका same ही रहने वाला तो to pass तो same ही रहेगा यानि pass हो रहा है तो यह non finite है यह change नहीं हो सकता ओके दोस्तों clear है तो उमीद करता हो कि यह आपको समझ में आ रहाएगा और भी ऐसे examples है जैसे कि I couldn't solve the problem तो couldn't solve क्या हो जाएगा finite हो जाएगा विकॉस यह चीज आगे जाके without getting notice यानि कि आपका कार यह है कि आप जो है bridge को cross कर लो और आप notice भी ना हो जाओ तो इसमें is जो रहेगा is तो finite में ही आता है correct है and to cross जो हो गया यह non finite आ जाएगा और getting जो है यह भी non finite आ जाएगा तो उमीद करता हूँ कि यह यह चीज आपको समझ में आ गया होगा और वही अगर बात करें कि जो non finite से वह तीन प्रकार के थे तो वह तीन प्रकार क्या है infinitive gerents और participle यह क्या होता है यह भी discuss कर लेते हैं infinitives के अगर हम बात करेंगे तो infinity क्या होता है and infinity usually begins with the word 2 यानि कि जो infinitive words होते है वो क्या होते है start कहां से होते है two से start होते है and is followed by a base form of a verb two के बात क्या हो जाएगा generally verb आएगा यानि कि अगर हमें कोई भी statement दिया रहेगा और question में पूछा रहेगा कि infinitives पहचान हो infinitives जो होते है वो two words से start होते है और उसके just about जो होगा वो क्या हो जाएगा कोई भी verb होगा तो वर्ब में क्या हो सकता है that is eating sleeping running playing यह सब आजागा examples दिया होए तो यहाँ पे एक चीज़ समझ में आए infinity usually two से start होता है उसके बाद क्या आजाएगा एक basic form of verb आजाएगा जो कि simple form of verb होता है जो कि आपको dictionary में available होता है examples होते जो infinities के अगर बात करें तो to read करना to run to jump to play to sing to laugh to cry to eat and to go यह सब क्या है to पहले आ रहा है बाद में verb आ रहा है तो इस तरह से आप identify कर पाऊगे कि infinities क्या है तो उमीद करता हूँ कि यह चीज़ आपको समझ में आ गया होगा next अगर बात करें gerants तो gerants क्या होता है तो gerants are the word that formed with verbs यानि कि verbs के तोर पे इसको use किया जाता है लेकिन यह noun जैसा काम करता है है तो verb है तो verb लेकिन यह noun जैसे act करता है noun जैसे काम करता है तरीका है अगर कोई भी sentence में verb के साथ ing लगा हुआ यानि कि verb है कोई भी verb है और साथ में क्या है ing लगा हुआ है प्लस करके तो समझ जाना कि वो जो चीज है वो gerants है तो यह चीज याद रखना और इसमें कोई भी expectation होता नहीं कोई rule नहीं है यहां पर बहुत ही simple है इसको identify करना जैसे कि पहला है swimming in the well has been rahul's passion since she was five years old ठीक है न तो यहां पर mistake होगे है यहां पर she गया है जगा पर क्या आएगा ही आएगा तीक है राहूल जो है वो एक male है that's why यहां पर ही आएगा ठीक है इसको correct कर सकते हैं आप लोग swimming in the well has been the rahul's passion since he was five years old यानि कि जब वो पाथ सल लगा था तब से राहूल का जो passion है वो क्या है swimming है तो यहां पर आगर आपको पूछेगा कि identify the gerund तो आप कैसे पेचान होगे swimming क्योंकि नाम के आगे आप देखोगे swimming करना मतलब verb हो गया और verb के आगे ing लगा हुआ है तो verb और ing जब होता है तो वो चीज क्या होता है यह क्या होता है जीरंड होता है तो swimming is the gerund second example देखेंगे let's go dancing at the pub tonight यानि कि आप चलते हैं रात को pub में dance करने के लिए ऐसा कोई तो बोल रहा है तो यहां पर आपको कोई पूछता है कि identify the gerund तो आप क्या बोलोगे क्या आएगा gerund मैंने बताया था gerund मतलब verb होगा और साप में ing होगा तो verb यहां पर क्या है dance करना verb हो गया और साप में ing भी लगा है यानि कि यह क्या हो जाएगा clear है दोस्तों तो उमीद करता हो कि यह चीज आपको समझ में आ गया होगा कि क्या होता है बहुत ही simple सा example था एंड चलते हैं last topic जो कि है participants तो participants क्या होता है तो पहले बात तो इसको हम समझने की कुशिश करते हैं एड जेक्टिव क्या होता है जो नाउन का क्या बताता है विशेशता है बताता है एक तरीके से नाउन का एक तरीके से प्रॉपर्टी बताता है तो note that in the example sentence given above the phrases hearing a loud noise which is introduced by a participle called participle phrase यानि कि अभी एक्जांपल हम लोग देखेंगे तो उससे हम लोग आइडिया मिलेगा क्या बोला कि कुछ एक्जांपल दिया हुए knocking at the door he demanded admission तो knock कर रहा है door को तो यहां पर आप देखोगे तो जो knock कर रहा है action कर रहा यानि कि वर्प भी है knocking at the door he demanded admission और आपको सामने यहां पर लिखा रहेगा identify the participle आपको ऐसा question पूछा रहेगा identify the participle तो आप क्या identify करोगे कि वह वर्प और adjective का एक तरीके से mixture होना चाहिए knocking is the best example you can say here कि यहां पर knocking जो है वो मेरा हो जाएगा वह अगर next बात करे second example है यहां पर we met a girl carrying a basket full of vegetables यानि कि मेरको एक लड़की हम एक लड़की को मिले जो carry करी थी कि एक पूरा vegetable का basket को जो carry carry थी ठीक है अब यहां पर carry कर रही थी यानि कि क्या हो रहा है यहां पर action हो रहा है लेकिन carry किसको कर रही थी बास्केट full of vegetables को यानि कि वो उसका noun का विशेशता है बता रही है यानि कि adjective तो एक तरीके से दोनों का mixture है that's why यहाँ पे caring जो है वो क्या हो जाएगा मेरा participle हो जाएगा and third the old woman thinking all the safe thinking is nothing but again verb plus adjective यहाँ पे आ हो जाएगा infinite word होता है दूसरा infinite word होता है और infinite के टीन टाइप हमने पड़े एक था हमारा जिरंट दूसरा था पार्टिसीबल एंड तीसरा हमने देखा था दोस्तो पहला क्या था यहाँ पे जीरंट था एंड उसके बाद infinitives देखा था, ठीक है, तो infinitives, zero and participle, ये तीन हमने देख लिया, और इसे के साथ हमारा ये जो आज का topic है, चोटा सा topic हम लेकर आये थे, आपके लिए तो उमीद करता हूँ कि जितने भी examples and topic हमने समझाने कि आपको कोशिश की है, ये आपको समझ में आ गया होगा, तो thank you so much for watching this video and we'll study more grammar, हम लोग आगे और grammar पढ़ेंगे जब भी हम लोग next lecture आपके लिए रिगर आएगे तो thank you so much for watching this video और ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें comment करके बताइएगा, अपनी राय और suggestion जरूर से दीजेगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है useful लगा है friends, तो please वीडियो को like किजेगा share किजेगा, आपने सारे friends लोग को फटा फट से share कर देना, अगर आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है, तो फटा फट से हमारी